हलो एव्रिवान कैसे यह आप लोग आपको वेरी वेरी हैपी इंडिपेंडेंडेंस डे तो दोस्तो मेरा नाम है शुप्रतीम और आप देखरों मेरा चैनल रिव्यूज अन बॉक्स टेग निउस का सही ठीकाना तो बिना किसी दरीके शुरू कर देते हैं आज का टेक एपिस डेंडेंडेंस जो की 73 इंडेंडेंडेंस डें दोस्तो काफी कमाल का स्कून में देख सो तो कूछ इस सतरह का डुडल बनाया है का Realme 5 हाँ दोस्तों ये तो आपको पता है ये लॉंच होने वाला है 20th of August को और दोस्तों और कुछ जादा information Realme ने टीज किया मेरे स्क्रीन में देख लो तो दोस्तों ये जो फोने याने वाला है super solid एक power bank के साथ हां दोस्तों मतलब इसमें आपको 5000 एमिज का बैटरी मिल जाता है मतलब काफी धासू बैटरी होने वाला है दोस्तों 5000 एमिज का बैटरी with such brilliant camera setup मतलब ये फोन तो काफी कमाल करने वाला है market में तो दोस्तों देखते हैं जब ये 20th of August को launch होता है क्या specification के साथ आता है क्या variant के साथ है और price का बात करें तो शायद से दोस्तों ये 8000 से 10,000 के price bracket में होगा अभी तक कुछ confirm नहीं है मगर जितना source से पता चलता है ये 8999 के price में शायद से launch हो सकता है तो देखते हैं क्या price में ये जो phone है launch होता है अब तो बस कुछी दिन बागी है दोस्तों आज तो 15 तारिख हो गया और 5 दिन बस वेट कर लो देखते क्या होता है कि जो की एक phone के बारे में है जिससे उन्होंने कुछ portraits कीचा है कुछ dogs के आप मेरे screen में देख सकते हो वो सारे portraits तो काफी कमाल के portraits कीचा है इस phone से तो दोस्तों ये phone आपका AMIA3 ही है जो की आपका एक camera centric phone है जो की आने वाला है 21st of August से तो ये सारे campaigns करने का मतलब वहीं है आपका की देखो भई अभी एक नया phone आ रहा है तो उसके लिए आप ready हो जाओ जो की ए camera centric phone होने वाला है तो काफी कमाल का ये phone होगा और इसमें camera तो anyway दोस्तों MI का A1, A2, A3 में camera तो लाजबाब होने वाला है तो देखते हैं दोस्तों ये phone जब 21st of August को launch होता है क्या specification, क्या price और कि ता अच्छा camera के साथ आता है तो आप अगर कोई A1, A1 या A2 यूज़ करते हो तो नीचे comment section में ज़रूर बताना तब तक लिए चलते हैं लिए news के तरफ दोस्तों आज का अगला news आ रहे हुए वीवो के तरफ से तो दोस्तों वीवो का next 3 हाँ ये जो phone है इसका काफी दिनों से बहुत सारे lakes rumors सामने आ रहा है मगर अभी कुछ सामने आया है इसके sketches मतलब किस से ये inspired है ये phone तो आप मेरे screen में देख लो ये sketch तो दोस्तों ये जो आपका phone है ये basically आपका watch एक watch एक drop और एक waterfall मतलब इसका जो camera है जो की triple rear camera है जो की circular triple rear camera होने वाला है तो जो की watch से inspired है आपका जो इसका screen है वो एक water drop से inspired है कि उसका जो bezels है वो आपका inspired है किसे waterfalls है तो दोस्तों काफी interesting सा concept है इसमें आपको कोई physical button देखने को नहीं मिलेगा तो देखते है दोस्तों ये phone का बाता है भी तो बस sketch, renders, leaks, specifications यहीं सारे है हमें देखने को मिल रहा है सुनने को मिल रहा है और देखते है actual में ये phone किस तर Huawei के दरब से तो दोस्तों Huawei का Mate 30 और Mate 30 Pro का और भी कुछ leaks जो की देखा गया है आपका 10 के page और Bluetooth certifications के page जिससे पता चलता है कि ये जो phone है ये आ सकता है आपका dual SIM के साथ with gradient black panels तो दोस्तों इसके जो panels होने वाले वो gradient black panels तो काफी सारे ऐसे ही news अभी आ रहा है इसका जो even की case का अभी बहुत सारा लीक आया है जो कि आ सकते एक circular back camera के साथ इसमें शायद से दोस्तों triple या तो quad camera भी हो सकता है वो भी अभी confirm रही है इसमें ये भी सुनने में आ रहा है कि इसमें जो dual camera जो कि उसमें से 4 camera में से या तो 3 camera में से जो 2 camera हो उसमें आपको 40 40 megapixels का camera मतलब total 80 megapixels मेरा देखने को मिलेगा तो देखते दोस्तों क्या आता है बस अभी तो यह सारे links आ रहें information आ रहें तो में भी आपके साथ share कर रहा हूं अगर आप कोई Huawei का कोई phone यूज करते हो तो दोस्तों नीचे comment section में जरूर बता है दोस्तों आप लोग तो PUBG खेलते है तो दोस्तों PUBG क आपका parachutes आपके जो भी मतलब मिल जाते हैं इसमें आपको freedom tokens उसके बाद आपका Patriot Packs तो यह सारे चीज़ आपको मिल जाएगा तो जाओ दोस्तों खेलो और लूट लो तो दोस्तों अगर आप PUBG खेलते हो तो मतलब कितने घंटे खेलते हो वो मुझे comment section में जरूर बता ना तो थोड़ा बहुत खेल लेता हो इनिवे दोस्तों तब तक के लिए चलते हैं अगर आप भगवान में मानते हैं तो भगवान आपको सारे answers दे देंगे तो दोस्तों Netflix में चालू हो गया है आज से आपका scared games 2 का series हा दोस्तों यह जो series है यह 8 episodes में आपको देखने को मिलेगा जो की काफी कमाल actors इसमें है नमाज उतिन सिद्धिक की gangster आपका सैफ अली खान police officer और बाकी सारे जितने भी actors co-actors इसमें आपको देखने को मिलेगा काफी कमाल सा है मैंने तो देख लिया आज का episode so आप भी जाओ enjoy करो बस और क्या तो बस दोस्तों अगर आप Netflix में अगर कोई अगर कोई शोज देखते हो तो वह भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता दोस्तों आज को मारा आखरी न्यूज आ रहा है वह है ओला के तरफ से तो दोस्तों ओला ने acquire कर लिया है एक बैंगलरू बेस्ट जो की AI बेस्ट कंपनी है जिसका नाम है आपका pickup.ai हाँ दोस्तों ये एक AI best firm है जो की काम करता है सारे AI technology and developments के उपर तो दोस्तों अभी शायद से आने वाले दिनों में हमें जो Ola का service है उसमें भी बहुत कुछ देखने को मिलेगा AI best तो देखते हैं दोस्तों Ola कभी सारे चीजों को implement करता है अभी तो बस एक company को acquire किया है तो दोस्तों बस आ बहुत कामना है तो दोस्तों बस आज के लिए अगर आपको ये एपिसोड अच्छा लगा है तो नीचे जरूर से comment करें अगर आपको कोई सुजा होए तो भी comment करें लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को अगर आप मेरे चैनल में नहे है तो नीचे जो भी प्रेस कर दे for everyday's news notification और different videos के लिए तो तब तक के लिए दोस्तों मिलते कल फिर एपिसोड के साथ तो take care bye and good night